दोस्तों, dinesh lal yadav nirahua जी चुनाव सकुशल संपन्न होने के बाद जो है कि अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ज़रिए कुछ तस्वीरें शेयर किए हैं और तस्वीरों को शेयर करते हुए क्या लिख रहे हैं मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। सबसे पहले जो है कि वो तस्वीर शेयर किए हैं आम्रपाली दुबे जी के साथ में मार्कंडे बाबा जी का दर्शन करने के लिए गए हैं और वहां पर जल चढ़ा रहे हैं और लिख रहे हैं कि चुनाव सकुशल संपन्न होने पर पूरी टीम के साथ मार्कंडे महादेव जी का दर्शन व पूजा अर्चना कर आशीर्वाद प्राप्त किया। और आगे लिख रहे हैं, कुछ तस्वीर और शेयर कर रहे हैं जिन तस्वीरों में जो है कि बुजुर्गों से मिल रहे हैं, उनको समझा बुझा रहे हैं, कुछ बता रहे हैं, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं तस्वीरों को, और बुजुर्गों को क्या बता रहे हैं, क्या समझा रहे हैं, मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तस्वीरों को शेयर करते हुए लिख रहे हैं कि गाजीपुर में मत, मतदान के दिन कमल छाप पर बटन दबाकर भाजपा को विजयी बनाने हेतु जनता जनार्दन से संवाद करते हुए नजर आ रहे हैं। संवाद किए, यानी कि संवाद किए, जनता जनार्दन को बता रहे हैं कि कमल के छाप वाला जो है कि आप लोग बटन दबाइएगा। अपने गांव में जा कर के, गाजीपुर टड़वा जा कर के लोगों को जागरूक कर रहे थे, आप लोग कमल के निशान पर ही बटन दबाइएगा। कुछ तस्वीर और शेयर किए थे रवि किशन जी के साथ में गोरखपुर से। जी हाँ दोस्तों, गोरखपुर में आम्रपाली दुबे जी के साथ में nirahua जी पहुँचे और गोरखपुर में पहुँच करके क्या तस्वीरों को शेयर करके क्या लिख रहे हैं, लिख रहे हैं कि बाबा गोरखनाथ की धरती पर विधानसभा सहजनवा गोरख लोकसभा में सांसद प्रत्याशी श्री रवि किशन जी के समर्थन में आयोजित जनसभा को संबोधित किया तथा भाजपा के पक्ष में वोट करने के लिए अपील की। इस अवसर पर भोजपुरी अभिनेत्री आम्रपाली जी भी उपस्थित रहीं और जो है कि समर्थन करते हुए नजर आए थे रवि किशन जी के समर्थन में। जैसा कि आप लोग तस्वीरों को देखे होंगे और भी तस्वीर देख रहे हैं, रवि किशन जी के साथ में जो है कि समर्थन किए थे गोरखपुर में जा कर के। और सिलसिला यहाँ तक नहीं रुकता है, सिलसिला आगे भी है। सिलसिला आगे ये है कि महाराजगंज लोकसभा के प्रत्याशी केंद्रीय वित्त मंत्री राज्य मंत्री पंकज चौधरी जी के पक्ष में भी गए थे, पंकज चौधरी जी के पक्ष में भी गए थे और इसके बाद जो है कि वहाँ से समर्थन किए थे dinesh lal yadav nirahua जी, वो भी भाजपा को वोट करने के लिए अपील किए थे, समर्थन करते हुए रोड शो निकाले थे, यानी कि रोड शो आम्रपाली दुबे जी थी, उनके साथ में dinesh lal yadav nirahua जी रोड शो निकाले थे और रोड शो में ढेर सारे गाने गाए, भोजपुरी गाने गा करके लोगों को वोट करने के लिए अपील किए। जैसा कि बहुत सारे गाने गाए हैं, जैसे आएंगे फिर योगी ही, आएंगे फिर मोदी ही, यानी कि ये सब गाने गाएं। और आम्रपाली दुबे जी भी ये गाना गाया जो उनका इस समय बहुत हिट चल रहा है गाना। क्या गाने का नाम है? गाने का नाम है मरून कलर सड़िया, हाटे हटौले ना हाटे धियानवा हो, जान मारे जान मरून कलर सड़िया। इस गाने को गा गा कर के लोगों को जागरूक कर रहे थे, लोगों को बता रहे थे कि कमल के छाप पर जो है कि बटन आप लोगों को दबाना है। और जो है कि dinesh lal yadav nirahua जी और तस्वीर शेयर किए हैं और तस्वीर शेयर की है अपने गाजीपुर टड़वा से। गाजीपुर टड़वा से तस्वीर शेयर करते हुए लिख रहे हैं, उसमें को जो है कि माल्यार्पण कर रहे हैं, शहीदों को जो है कि श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं उनके फोटो के सामने, और लिख रहे हैं कि हुरमुज हाल्ट पर गाजीपुर में शहीदों के धरती पर पहुंच करके हमारे देश के शान शहीद जवान को भावपूर्ण श्रद्धांजलि देकर नमन किए, यानी कि उनको भावपूर्ण श्रद्धांजलि दे करके नमन करते हुए नजर आ रहे हैं dinesh lal yadav nirahua जी। इस तस्वीरों में जैसा कि आप लोग तस्वीरों को देख रहे हैं, तस्वीरों में नमन करते हुए नजर आ रहे हैं nirahua जी। अपने गांव में भी लोगों को, बहुत से लोगों को जागरूक किए कि आप लोग कमल के छाप पर जो है कि आप लोग बटन दबाइएगा और भाजपा को ही जिताइएगा, और हुआ वैसे ही कमल के निशान पर लोगों को जागरूक किए nirahua जी। और कि अयोध्या से, यानी कि जहां पर मंदिर बनवाए थे राम भगवान श्री राम जी का मंदिर बनवाए थे माननीय नरेंद्र Modi ji, और वहां से जो है कि भाजपा हार गई। बड़े ही शर्म की बात, काफ़ी लोग थू थू कर रहे हैं कि बताओ ऐसा नहीं होना चाहिए था, हर जगह से हार जाती कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर अयोध्या से हार गई बीजेपी तो बहुत ही दुख, बहुत शर्म की बात है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे कार्य किए थे। कार्य के अलावा जो है कि वहाँ पर मंदिर का निर्माण किए थे जो कि सदियों से चला आ रहा था। ये ये मामला, ये सिलसिला सदियों से चला आ रहा था। वहाँ पर मंदिर निर्माण कभी नहीं हो, किसी भी सरकार में नहीं हो पाया था, सिर्फ ये मसला ही मामला चल रहा था। लेकिन आ, Modi ji के सरकार में जो है कि वहाँ पर मंदिर का निर्माण हुआ, लेकिन फिर भी अयोध्यावासी जो है कि Modi ji को धोखा दे दिया और वहाँ से वोट नहीं मिला और वो वहाँ से हार गए चुनाव। लेकिन बनारस से जो है कि Modi ji बनारस से विजयी हो गए। लेकिन उत्तर प्रदेश में और जगह हैं जैसे प्रतापगढ़ हुआ और जो है कि इलाहाबाद हुआ, प्रयागराज हुआ, कई जगह से Modi ji की हार हुई। लेकिन हार होने के बाद अब सीख भी मिल गई है। अब Aditya nath Yogi ji बहुत सारी योजनाएं लेकर आ रहे हैं, बहुत सारे लोगों को जो है कि अब सरकारी नौकरियां मिलने का फुल चांस है, क्योंकि बहुत सारे भर्तियां निकालने वाले हैं योगी जी, क्योंकि उनको झटका लग चुका है कि आ, उनको झटका लग चुका है कि उत्तर प्रदेश में जो है कि कई सीटें ऐसी थी जो सपा ने जीत हासिल कर लिया था, और इसी के चलते जो है कि लगता है कि अब की बार बम्पर भर्ती आएगी, बम्पर भर्ती आएगी। और Modi ji भी किसानों के लिए बहुत बहुत से योजना निकाल रहे हैं, बहुत से योजना, इतने सारी योजनाएं निकाल रहे हैं कि उन योजनाओं से जो है कि किसान खुश हो जाएंगे, एकदम जो है कि हैप्पी हैप्पी हो जाएंगे। यानी कि अगले पंचवर्षीय में यहाँ से उत्तर प्रदेश से लोग जो है कि बीजेपी को ही वोट देंगे। यानी अगर वोट कब देंगे, जब उनको कोई लाभ मिलेगा, कोई जो है कि शिक्षा की कमी हो रही है और यहाँ पर जो है कि भर्तियाँ भर्तियों में पेपर लीक हो गया था, तो इसके विषय में जो लोग कांग्रेसी हुए और जो है कि एन डी गठबंधन, Akhilesh yadav जी बहुत सारे मुद्दे उठा रहे थे कि Modi ji आ, पेपर लीक करवा दिए, ये करवा दिए, वो करवा दिए, लेकिन इन सभी समस्याओं का समाधान योगी जी करने वाले हैं Modi ji के द्वारा। और जो है कि अब जो है कि यहाँ उत्तर प्रदेश से योगी जी की सरकार यानी बीजेपी की सरकार बनेगी अगले पंचवर्षीय में, देखना ही होगा क्या होता है। वैसे nirahua को आप लोग कितना पसंद करते हैं, कितना नहीं पसंद करते हैं, आप लोग वीडियो में बता सकते हैं दोस्तों। और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।